कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studywithyogesh में। तो आज फाइनली अंतिम वीडियो मान के चलिए police constable के लिए। सबसे पहले बच्चों, आप सभी को एडवांस रूप से मेरी ओर से ढेर सारी, मतलब जो मैं कह सकता हूँ कि शुभकामनाएँ हैं। मैं चाहता हूँ कि आप लोगों का चयन हो और मैं ये चाहता हूँ कि सभी का हो, लेकिन एक सत्य ये भी है तो सभी का कैसे होगा भाई, जितने नंबर ऑफ पोस्ट हैं उन्हीं का है। तो जो सर्वश्रेष्ठ होगा, जिसका दिन होगा, जिसका भाग्य होगा, उसका फाइनली इसमें सिलेक्शन हो जाएगा। मैं आपको इसमें थोड़ा सा आज गाइड करूंगा पेपर को कैसे डील करना है, कितने अटैम्प्ट करने हैं, ये सब चीज़ें, ठीक है। ये तो बात की बात। दूसरा एक और चीज़ ध्यान देना, जितने भी छात्र, ध्यान से सुनना, जितने भी छात्र मेरे साथ टेस्ट ग्रुप पे जुड़े हुए हैं, यानी जो studywithyogesh UKPSC studywithyogesh test group करके बनाया है, जिसमें अभी टेलीग्राम पे 21 से साढ़े इक्कीस यानी बाईस हज़ार के समथिंग बच्चे हैं, और एक जो मेन टेलीग्राम ग्रुप है जिसमें लगभग 33,000 से जरा सा ऊपर, ठीक है, यानी 34,000 के समथिंग बच्चे हैं। उसके अलावा मेरा कोई भी test group, test website, WhatsApp group कुछ भी नहीं है, ठीक है। यानी कोई छात्र या कोई ऐसा काम करता है जो वहाँ से टेस्ट पेपर उठा के उन्हीं क्वेश्चन को अपनी वेबसाइट पे अपलोड करके फिर आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे ऐड करता है, तो आप इन चीज़ों से, और फिर पैसे अगर मांगता है तो इन चीज़ों से बच के रहना, ठीक है। मैं किसी का नाम नहीं ले रहा, लेकिन मुझे ये शिकायत बच्चों ने की, मतलब कई बच्चों ने मुझे मैसेजेस भेजे, सर देखिए आपके पेपर को यहाँ अपलोड किया गया है, आपके पेपर ये ये वो। हालांकि पैसा किसी ने नहीं मांगा आपसे अभी तक और ना ही मांगेगा, ठीक है। तो किसी को कुछ भी पेड करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने आपसे पहले भी कहा है, आपको सिर्फ और सिर्फ वो जो टेस्ट ग्रुप था उसकी पचास रुपये फीस थी, वो बच्चों ने लगभग दे दी है, ठीक है। वो सभी बच्चों ने उसमें दे दी है। वो पेपर चलता रहता है जब तक आपके कोई फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम नहीं होगा तब तक, यानी बाईस जनवरी तक वो पेपर चलते रहेंगे। उसके बाद मैं ऑटोमेटिकली वो ग्रुप ही डिलीट कर दूंगा, क्योंकि वो फिर पेपर क्या होता है इधर से उधर, ये वो बच्चे इसी काम में लगे रहते हैं, तो फिर आगे की तैयारी के लिए फिर देखेंगे, ठीक है। वो बात की बात है। देखिए सबसे पहले बच्चों, अब संडे को पेपर है, अपना माइंड फ्रेश रखिए। अब आपको तनाव लेने की जरूरत नहीं है, जो होगा वहीं एग्जामिनेशन हॉल पे देखा जाएगा, जैसा भी होगा वहीं पे आप क्या करेंगे, काम किया जाएगा। आप इतना तनावग्रस्त होगे, आप कहोगे यार सर अब कैसा होगा, क्या होगा, धड़कनें तेज होगी, धड़कनें बढ़ रही, सर हमारा क्या होगा। कुछ नहीं होगा, तजुर्बा होगा, एक एग्जाम निकलेगा, सेलेक्शन होगा, एग्जामिनेशन जब हो जाएगा आपका एग्जाम तो जो फाइनल कट ऑफ है उसमें आपका नाम आएगा, ये उम्मीद लेके एग्जामिनेशन हॉल पे जाओ, बाकी इतना तनाव लेने की जरूरत नहीं है। अब देखिए सबसे पहले क्या करना है, जब आप पेपर एग्जामिनेशन, पढ़ाई की कोई बात नहीं अब, ठीक है, हंड्रेड मार्क्स का आपको पेपर मिलना है, आप पेपर हॉल पे चले गए, एग्जामिनेशन हॉल पे बैठ गए, और ये छोटी छोटी हरकतें मत करना। कई बच्चे क्या करते हैं, जैसे पेपर होगा जिस दिन सुबह ही अपने साथ नोट्स लेके जाते हैं पेपर से पहले, मतलब अलग अलग कोनों में, ऐसे बच्चों के फोटो खींच के मुझे जरूर भेजिएगा, अगर मुझे मतलब बड़ा अच्छा लगता है जो इस टाइप के काम करते हैं। वो पेपर जैसे होगा ना दस बजे, बिल्कुल तनावग्रस्त होके आठ बजे से ऐसे ऐसे पढ़ते रहते हैं, किताबें होती है उनके पास, वो वो अरे भाई कोई वो फिक्स क्वेश्चन थोड़ा ना, जनरल नॉलेज के क्वेश्चन है, क्या पढ़ोगे उससे बताओ। या आपको रिटर्न काम करना होता है, जैसे हमारा होता है ना हाई स्कूल में, इंटर में या कॉलेज टाइम पे पता रहता है कि ये क्वेश्चन आएगा, तो बड़ी थ्योरी होती है उसकी, डायग्राम बनाना होता है, तब तो हम पढ़ते हैं उसको यार, वो तुरंत याद रहे। अब वो ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, उसका नेचर ही ऑब्जेक्टिव है आपके एग्जामिनेशन हॉल का। जस्ट पहले पेपर से पहले मेरे समझ में नहीं आते क्या क्या पढ़ते हैं ऐसे लोग ना, सीधे उनके मुंह पे जाके भाई क्या पढ़ रहे हो, अब तो छोड़ दो, आपका हो जाएगा चयन, ऐसा कह के आना, ठीक है। ये तो खैर मजाक की बात है। देखिए सौ नंबर का पेपर आएगा आपका, आपको कुछ नहीं करना। सबसे पहले कई बच्चे काम करते, देखो ओएमआर सीट गलत तरीके से मत भरना, आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं, क्योंकि कई बच्चे क्या करते हैं ओएमआर सीट गलत भरे आते हैं, फिर यहाँ कहेंगे सर ये हो गया, हो सकता। ukpsc आपको कोई चांस नहीं देगा, ठीक है। आप ध्यान रखना, आपको जो अपना रोल नंबर भरना है वो सही तरीके से भरना है, क्योंकि कंप्यूटर चेक करता है उसको, गलत तो गलत, ठीक है, मैनुअली कोई चेक नहीं करने वाला आपका वो ओएमआर सीट। सबसे पहले और सबसे महत्वपूर्ण जो बात है, 10 से 15 मिनट अपने उस ओएमआर सीट को देना। पेपर तो फिर करते रहोगे, बिल्कुल भी उसमें गलती मत करना, ठीक है। यानी आपको अपना रोल नंबर अच्छे से भरना है, आपको पेपर कोड अच्छे से भरना है। दो चीज तो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक रोल नंबर, एक पेपर कोड जो सेट होता है ना ए बी सी डी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो कैसे भरना है। उसके अलावा सिटी कोड और जो भी है सिटी जो एग्जाम मतलब सिटी जो होता है ना सेंटर कोड, ये वो, वो तो ठीक है, वो तो सेकेंडरी है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट उसमें क्या है, आपको जो भरना है उसमें पेपर कोड और रोल नंबर, ये तो मस्ट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन सा सेट है कौन सा रोल नंबर, ये बहुत सही होना चाहिए। बिल्कुल भी ओएमआर को गलत ना भरें, आप इस चीज को ध्यान रखना, क्योंकि पहली पहली बार कई बच्चों का पहला एग्जाम है, नए नए तरीके से अगर हो सके तो ओएमआर सीट एक बार ले आओ घर पे, देखना कि कहाँ पे क्या भरना है, तो इतना तो आता ही होगा ना ओएमआर कैसे भरना है। अब देखिए सौ नंबर का जब पेपर मिलेगा, कई लोग क्या करते हैं बच्चों, पेपर पहले ही पढ़ देते हैं। वो क्या करते हैं, एक से ही लेके सौ क्वेश्चन तक जो होंगे पहले ही पढ़ देंगे वो, मतलब एक क्वेश्चन नंबर एक दो दो, तो इससे क्या होता है, जैसे ही पेपर आपके हाथ में आएगा, आप एक से सौ क्वेश्चन तक अगर स्टडी करने का फिर गोले लगाने की करते हो, तो उससे क्या होता है ना, एक तो कॉन्फिडेंस धीरे धीरे अगर पेपर थोड़ा सा इधर उधर आ गया तो क्या होता है, नर्वसनेस जनरेट हो जाती है। मतलब बाई चांस आपसे एक से सात तक क्वेश्चन अगर आपने अच्छे पढ़े, नौ दस ग्यारह बारह तेरह नहीं आया आपको, फिर सत्रह अठारह आ गया, फिर बाईस तेईस चौबीस नहीं है, फिर उससे क्या होगा, ये आप कांपने लग जाएंगे हाथ पैर। यानी कि जैसे ही आप इस सौ नंबर का पेपर पढ़ोगे, और फिर पेपर, ये मेरी टेक्निक है, मैं औरों की बात नहीं करता, सबका अपना अपना तरीका होता है, सबका अपना अपना नेचर होता है कि वो कैसे पेपर को डील करता है। मैं अपना बता रहा हूं कि ठीक है, कि मैं ये आपको सलाह दूंगा कि इस तरीके से करना। तो पहले पूरा एक से सौ नंबर तक का पेपर मत पढ़ना, पहली चीज ये ध्यान रखना, ठीक है। इसलिए मैं ये कह रहा हूं क्योंकि बाई चांस अगर आप पेपर करने बैठते हैं, अगर आपको ज्यादा क्वेश्चन आएंगे तो ओवर एक्साइटेड हो जाओगे, यार पेपर तो इजी करता हूं करता हूं, तो ए का डी, डी का बी होने में कोई देर नहीं लगती, ठीक है। दूसरा, बाई चांस अगर भगवान न करे ऐसा हो कि आपके कोई क्वेश्चन नहीं आ रहे होते हैं, तो हमारा क्या होता है ना, ध्यान, हम जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं, जैसे आपने ये एक मनोवैज्ञानिक है, मतलब ठीक है, मैं अपने तरीके से मानता हूं कि ये मैं अपना तर्क दे रहा हूं। जैसे सपोज क्वेश्चन नंबर 48 में आप पहुंचे, आपको 48 नहीं आया, ठीक है, 48, इससे पहले सपोज आपको आठवां क्वेश्चन, बारहवां क्वेश्चन, सत्रहवां क्वेश्चन, इक्कीसवां क्वेश्चन, सत्ताईसवां क्वेश्चन, 39, 46, ऐसे क्वेश्चन नहीं आए, ठीक है। आप यहाँ पे पहुंचो, आप आपको 48 भी नहीं आए, 49 आया, लेकिन आप जब ये 49 पर पढ़ रहे होंगे ना, आपका ध्यान यहाँ हो गया।
यार उसका क्या था, उसका क्या था, उसका क्या था। तो उस चक्कर में क्या होगा, जब आप 56 पे पहुंचोगे तो आपको 56 भी दिमाग से निकलने लग जाएगा। ये एक एग्जांपल बता रहा हूं मैं, ठीक है। वो क्या होता है, इंसान बढ़ता तो आगे है, माइंड कहाँ होता है उसका पीछे, यानी आंखें तो आगे जा रही हैं, आंखें कहाँ जा रही है, आगे की ओर जा रही है। जो आपकी प्यारी प्यारी आंखें हैं ये तो आगे को जा रही है, लेकिन जो आपका ये मस्तिष्क है ये कहाँ घुमा है, पीछे की ओर, यानी पीछे के क्वेश्चन की ओर गया है। तो मैं आपको एक सलाह दूंगा, सबसे पहले ओएमआर सीट भरने के बाद आप सीधे से क्वेश्चन करना शुरू कर दीजिए, पेज मत पलटाइए। होता है नहीं ओवर एक्साइटेड, यार पीछे क्या क्वेश्चन जो आया होगा इसको चेक जो कर लें, ऐसा नहीं करना। आपको क्वेश्चन नंबर वन आता है, चुपके से उसको एक, एक क्वेश्चन को, इससे दो चीज़ों का फायदा, एक तो समय बचेगा। क्यों समय आप क्या होगा ना, आप जैसे जैसे क्वेश्चन करते रहोगे, जो नहीं आता उसको स्किप करते रहो। यानी आप ओएमआर सीट है, आपको क्वेश्चन नंबर एक आया आपने गोला मारा, आपको क्वेश्चन नंबर टू आया आपने गोला मारा, क्वेश्चन थ्री नहीं आया छोड़ दो उसको, क्वेश्चन नंबर फोर आया गोला मारा, क्वेश्चन नंबर फाइव नहीं आया छोड़ दो, क्वेश्चन नंबर सिक्स आया गोला। ऐसे चलने के बाद जब आप क्वेश्चन नंबर हंड्रेड पे पहुंच जाओगे तो आपको एक अनुमान आ जाएगा, यानी आपको एक आइडिया आ जाएगा कि आपका पेपर कैसा हुआ है, वहीं पर पता चल जाता है, ठीक है। आप ये मत सोचना कि मैं पूरे का पूरा दो घंटा स्पेंड करने के बाद जब बाहर आऊंगा उसके बाद मैं ये डिसाइड करूंगा कि मेरा पेपर कैसा रहा, ये मत सोचना। पेपर कैसा रहा वो वहीं पे पता चल जाएगा जब आप क्वेश्चन नंबर हंड्रेड पे पहुंचोगे। यही आपकी आत्मा बोल देगी बेटा तेरा चयन हो गया, बन गया, तो अब एक लाठी पकड़ के तूने करना है एक दो लोगों का चालान करना ही, और जो गलत काम करेगा एक दो तुमने देनी ही है लाठी से अपनी, वहीं तुझे पता चल जाएगा, ठीक है। तो जब हंड्रेड क्वेश्चन आप कर लोगे, हंड्रेड नंबर क्वेश्चन पे पहुंच जाओगे, तो आपका मस्तिष्क जान जाएगा कि बेटा तुझे कितना काम करना है, कैसे काम करना है। यानी आपको लगा यार हंड्रेड क्वेश्चन मैंने अटेम्प्ट किए, जैसे ही आप पीछे, और सबसे इंपॉर्टेंट सबसे महत्वपूर्ण बात ध्यान देना, इन पॉइंट को नोट करना बच्चों। वन पॉइंट नंबर वन क्या करना, ऐसे लिखना, ठीक है, इसको ध्यान रखना एग्जाम से। सर्वप्रथम लिख देना ओएमआर सीट सही भरनी है, पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट लिखो, सबसे पहले क्वेश्चन हंड्रेड तक नहीं पढ़ने हैं, यानी आपको प्रश्न सीधे करते रहने, पेपर स्टार्टिंग से सॉल्व करते रहना है, पहले सौ क्वेश्चन पढ़ें फिर सॉल्व करें, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। तीसरा, सबसे पहले जब आप करोगे आपको यह करना है, जिस क्वेश्चन का आंसर आप शत प्रतिशत सही समझते हैं, यानी आपको पता है हंड्रेड परसेंट इसका आंसर यही है, अपने मस्तिष्क से कहना कि यार बेटा तू जानता है क्या, तू कॉन्फिडेंट है क्या शत प्रतिशत यही आंसर है, दिमाग भी कहेगा दिल भी कहेगा कि हाँ यही है आंसर। तो सबसे पहले ऐसे ही क्वेश्चन करना जिसपे आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी हो, यानी ये डाउटलेस होने चाहिए, ये संदेह से परे होने चाहिए, किसी भी तरीके से इन क्वेश्चंस पे आपको संदेह नहीं होना चाहिए। आपको उन सौ क्वेश्चन को सबसे पहले देखना है किसमें आप शत प्रतिशत श्योर हैं कि इसका आंसर ये है तो है, ठीक है। जब आप ऐसा करोगे, फाइनली जब आप हंड्रेड क्वेश्चन पे पहुंच जाओगे, आप ये चेक करना कि आपके शत प्रतिशत सही वाले क्वेश्चन कितने हैं। अब इसके बाद क्या होगा, किसी के सत्तावन क्वेश्चन सही होंगे, किसी के 52 क्वेश्चन सही होंगे, किसी के 61 क्वेश्चन सही होंगे, अधिकतम 65 होंगे, किसी के 56 होंगे, किसी के 52 होंगे, ऐसे ही क्वेश्चन चलता है बच्चों, ठीक है। मतलब एक जो पढ़ने वालों की बात कर रहा हूँ तो पहला अटेम्प्ट यही जाता है अधिकांश छात्रों का। ये मत समझना कि हम पहले अटेम्प्ट में ही कितने ब्रिलियंट हों, पिचासी ले आए, या ये मत समझना है 75 ले आए। क्यों ऐसा होता है? वो इसलिए होता है क्योंकि हमें एग्जाम का प्रेशर रहता है, यानी एग्जामिनेशन हॉल का जो एक प्रकार का प्रेशर है वो हमें वहां देखने को मिलेगा और उस प्रेशर को हमने किसी भी तरीके से क्या करना है, झेलना है एक हिसाब से कह दो, ठीक है। यानी कहीं ना कहीं हम ये मान के चलेंगे कि जो एग्जाम का हमारा प्रेशर है, एग्जामिनेशन हॉल पे जो तनाव है, वो हमें क्या करता है कि वो आने वाले क्वेश्चन को भी दो या तीन बार सोचने पे मजबूर करता है, यार इसका आंसर ये होगा नहीं होगा, ये होगा नहीं होगा। तो आप सिंपली एक चीज करना, सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण काम है पेपर को 100 नंबर की स्टडी करने के बजाय स्टार्टिंग से जो क्वेश्चन आ रहे हैं जिसमें आप शत प्रतिशत श्योर हैं कि इसका आंसर ये है तो है, कुछ भी हो जाए मुझे कॉन्फिडेंट है कि मैंने पढ़ा है भाई, इसका आंसर यही है, तो उन क्वेश्चन को सबसे पहले आप क्या करोगे, सॉल्व आउट करोगे, ठीक है। अब करने के बाद आपने कैलकुलेशन की, अब क्या करोगे, जब कैलकुलेशन करोगे तो इसी में जहां पर आप शत प्रतिशत तय हो चुके हैं कि आपके इतने सही हैं, आप उस क्वेश्चन में जितने क्वेश्चन आपके सही हैं अपने फिजिकल के मार्क्स ऐड करना है एक साइड में, ठीक है। फिजिकल के मार्क्स ऐड करने के बाद आप चेक करना कि कहां पहुंच रहे हैं, ठीक है। और आप सभी लोग जानते हैं कि फिजिकल के मार्क्स ऐड करने के बाद आप ये चेक करना आपका जो ग्रुप है, आपके जो फ्रेंड सर्कल है, जैसे सपोज आपके हैं नाइन्टी फाइव फोर मार्क्स किसमें, फिजिकल में, और यहां पर आप पहुंचे हैं फर्स्ट अटेम्प्ट में 58 मार्क्स, तो ये कितने हो गए, 6 नंबर घटा दो, लगभग 152, ठीक है। ये आपके तुरंत अपने दोस्तों का ग्रुप याद करना कि आपके दोस्तों के ग्रुप में लगभग आपके साथ कितने, ये ये कोई एक मिनट से ज्यादा का काम नहीं है, ये मत सोचना कि सर इसमें फालतू काम करवा रहे हैं। आप अपने दोस्तों का ग्रुप याद करना, आप देखना किसी के फिजिकल में 88 हैं, किसी के फिजिकल में 86 हैं, किसी के फिजिकल में 76 हैं, किसी के फिजिकल में 98 हैं, तो वहां आप वही मार्क्स या उससे दो चार नंबर ऊपर जोड़ देना, यानी आप अट्ठानबे की जगह जहां आप अट्ठावन लेके आए वहां पैंसठ जोड़ देना। आप ये सोचना कि यार मैंने भी तो पढ़ा है, चल मुझसे बेहतर लाएगा तो कितना ले आएगा, तो आप उसके मार्क्स जोड़ देना, ठीक है। जब आप ये मार्क्स जोड़ोगे तो आपको एक आइडिया आ जाएगा कि यार हाँ आठ दस नंबर का या तो वो आगे है या मैं आगे हूं, इससे ज्यादा गैप नहीं आने वाला, ठीक है। सेकंड अटेम्प्ट जब आप ऐसा करोगे तो आपको ये सोचना है किसी भी केस में, जैसे पेपर होगा, देखो कोई कई लोग पहले ही कहते थे कि इतने अटेम्प्ट करना, इतने तक सेफ स्कोर है, वो कुछ नहीं होता। अटेम्प्ट करना ये करना, ये सब एक प्रकार की मिथ्या है, एक प्रकार की कहने की बात है कि इतने करना तो इतने होंगे इसलिए सिलेक्शन होगा, ये कट ऑफ, ऐसा कुछ नहीं होता।
हर वो छात्र जिसको वहाँ क्वेश्चन आएगा वो उसको अटेम्प्ट करके आएगा, वो सही करके आएगा, वो ये नहीं देखेगा कि मैंने इतने ही लाने हैं या मैंने इतने लाने। भाई आएगा तो टिक ही तो करोगे ना। आपको एक बार बताओ, 100 क्वेश्चन है, आपको 96 क्वेश्चन आ गए, भले ही ये होना बहुत रेयर होता है कि 96 कोई ऐसा पेपर बनाता ही नहीं कि 96 बच्चे कराएँ। अगर सपोज मान के चलो 100 नंबर का पेपर है, आपको 90 क्वेश्चन आ गए, एग्जैक्ट आ गए, क्या आपको किसी ने ये कहा था कि बेटा तेरे फिजिकल में 96 मार्क्स हैं, तू ऐसा करना कट ऑफ 160 पैंसठ जाएगी तो पैंसठ ही क्वेश्चन या 70 क्वेश्चन सही कर गया, क्या आपको 90 आ रहे हैं आप 70 ही करोगे, बाकी छोड़ दोगे? ऐसा तो होता नहीं है ना। तो ये कहने की बातें हैं, ये सिर्फ और सिर्फ एक प्रकार का मतलब अतार्किक मैं कहूँगा उसको कि बच्चे लोग कहते कि इतने करके आना, लोग कहते studywithyogesh कभी नहीं कहेगा आपसे इतने करके आना, वो सिर्फ आपसे ये कहेगा पेपर देखना, पेपर का नेचर देखना, पेपर आपके किस स्तर का है, जो आएँगे वो तो करोगे ही करोगे। अब आप बताओ आपके फिजिकल मार्क्स 80 हैं, पेपर में ला रहे हो 52 53 मार्क्स, तब तो आपको पेपर में बढ़ाने पड़ेंगे ना, कैसे सिलेक्शन हो जाएगा? खुद सोचो, फिजिकल में मार्क्स आप 80 82 मार्क्स लेके आए हो, पहले ही यहाँ आप 10-12 नंबर, क्योंकि इसमें जितने नंबर ऑफ पोस्ट हैं, ध्यान से सुनना, जितने नंबर ऑफ पोस्ट हैं उतने बच्चों के तो होंगे ही ना 94 या नहीं होंगे। मतलब अगर 1500 पदों पे है, क्या आपको लगता नहीं कि 1500 बच्चे पूरे राज्य में जहां 1.5 लाख लोगों ने फिजिकल दिया है, 1500 बच्चे ऐसे नहीं होंगे जिसमें 94 मार्क्स लेके आए हैं। तो आपको सबसे क्या करना है, पूरे 1.5 लाख बच्चों से क्या करना है, 2 लाख से क्या करना है, आप ये देखो जितने नंबर ऑफ पोस्ट हैं क्या उतने बच्चे ऐसे होंगे नहीं जो 94, 95, 96 प्लस मार्क्स लेके आए फिजिकल में, उतने तो होंगे ना, आपको उनके साथ स्कोर करना है। अब आप लेके आए हो फिजिकल में 82 मार्क्स, यहां ला रहे हो 52 मार्क्स, 82 और 52 कितना होगा आप हिसाब लगा लो, तो ऐसे कैसे सिलेक्शन होगा? तो जो 82 लाया है वो 52 ला रहा है, तो उसको कम से कम 70 75 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे, 80 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे, वो भी एग्जैक्ट वाले कम से कम 70-72 सही होने चाहिए, तब जाके वो कहीं ना कहीं रेस में कंसीडर किया जाएगा, वरना वो पहले ही फिजिकल में पिछड़ गया, उसके रिटर्न में भी पिछड़ रहा, तो फिर ऐसे कैसे चयन होगा? ये तो खुद सोचने वाली बात है ना। तो ऐसे छात्र जिनका फिजिकल का स्कोर कम है, कम का मतलब जो 80, 82, 84 मार्क्स लेके आए हैं, उनको कहीं ना कहीं रिटर्न में स्कोर अच्छा करना होगा। अब रिटर्न में का मतलब वो तो पेपर बताएगा अच्छा कौन नहीं करना चाहता है बताओ। अगर मैं पेपर देने जाऊं जो मुझे क्वेश्चन आ रहा है क्या मैं उसको छोड़ दूंगा? मतलब ही नहीं होता है। अच्छा स्कोर करने का ये मतलब है, अगर बाई चांस भगवान न करे ऐसा हो कि आपको कम क्वेश्चन आ रहे हैं, आपको 54 क्वेश्चन, 56 क्वेश्चन, 57 क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आप उसको छोड़ के मत आ जाना कि पेपर हार्ड है इतने, क्योंकि आप पहले पिछड़े हैं, आप 20, 15 नंबर, 18 नंबर, 13 नंबर, 12 नंबर पहले पीछे चल रहे हैं, तो उन बच्चों के साथ जितने नंबर ऑफ पोस्ट हैं उनके साथ तो कम से कम ग्रुप में आना ही पड़ेगा ना, तब जाके आपको स्कोर बढ़ाना होगा। आप 54, 56 अगर रिटर्न में ला रहे हैं तो आपको कम से कम 70 मार्क्स तक जाना होगा, 80 के क्वेश्चन, यानी तब आपको 80, 85 क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आने होंगे, ध्यान से सुनना, ठीक है। और हाँ, ऐसे छात्र जिनका फिजिकल का स्कोर अच्छा है, जिनको ये लगता है कि यार मेरे 90 प्लस है, 94 प्लस है, 96 प्लस है, और वो पेपर के स्तर को देख के वो खुद अनुमान लगाएं कि पेपर कैसा है, क्योंकि पढ़ने वाले तो हैं ही ना, आप पहली बार पढ़ रहे हैं क्या, जब पहली बार भी पढ़ रहे तो पिछले एक साल से स्टडी तो कर ही रहे हैं, जब से विज्ञापन आया एटलीस्ट तब से आप पढ़ ही रहे हैं। और उत्तराखंड में तो इतने ज़्यादा सोर्सेज हैं, कोई यूट्यूब पे है, कोई ऑफलाइन है, कोई ऑनलाइन है, कई तरीके की किताबें मार्केट में हैं, हर चीज़ हर प्रकार का कंटेंट मार्केट में अवेलेबल है। तो आप भी तो पढ़े हुए छात्र हैं ना, आप भी तो अध्ययन करके एग्जामिनेशन हॉल पे गए, तो आप खुद का एनालिसिस कीजिए ना। हो सकता है कि कोई पेपर मेरे लिए बहुत हल्का हो, आपके लिए वो बहुत टफ हो जाए, हो सकता है कि कोई पेपर मेरे लिए बहुत टफ हो, आपके लिए बहुत, ये सब का सब डिपेंड करता है कि आपका वो दिन कैसा था, आपकी पढ़ी हुई चीजें पेपर में आई या नहीं आई। यानी अगर आपने अधिकांश सिलेबस कवर किया है, आपने उत्तराखंड सही से की है, हिंदी सही से की, जीएस सही से की, कुछ बहुत रीजनिंग, कंप्यूटर, करंट अफेयर आप देखेंगे, उसके बावजूद अगर आपको लगता है कि यार 55, 56 या 52 से ऊपर इसको नहीं जा पा रहा, तो पेपर मान के चले कहीं ना कहीं ठीक ठाक स्तर का है। और हाँ, पहले ही अटेम्प्ट में अगर आप 70, 75 या 65 या 68, 70 के आसपास स्कोर कर पा रहे हैं, तो मान के चले कि पेपर अच्छे स्तर का बना है। तो ऐसे केस में हल्का पेपर है, इसका ये मतलब नहीं होगा कि आप उसको 90, 95 करके आइए, बिल्कुल भी गलती मत करना। इसीलिए मैंने इसको फिजिकल के मार्क्स को इंट्रोड्यूस करवाया है। क्यों? क्योंकि ये दोनों ही मिला के 200 में से आपकी कट ऑफ बननी है। यानी आप ये मत समझना, कई बच्चे क्या करते हैं ना, पेपर क्योंकि पुलिस कांस्टेबल का है, उसकी 12वीं क्वालिफिकेशन है, मान के चलना जितने लोग प्रैक्टिस सेट बनाते हैं, जैसा जैसा प्रैक्टिस सेट बनाया, चा-, चाहे मैं ही क्यों ना हूं, पेपर उतना स्तर का नहीं आएगा, उससे हल्का सा डाउन रहेगा। ध्यान से समझना, ये पेपर बहुत टफ नहीं बनाएगा क्योंकि ट्वेल्थ है इसकी क्वालिफिकेशन, कांस्टेबल का पेपर है, पहला पहला एग्जाम करा रहा, नन्हे मुन्ने बच्चों के साथ उसको पेपर कराना है, तो वो जानता है कि इसको टफ पूछ के क्या फायदा बताओ। अब जिसके भाग्य में जो होगा वो फिजिकल और रिटर्न के मार्क्स से लाके उसका सिलेक्शन होगा, उनको तो 1500-1600 बच्चे जितने पद हैं उतने बच्चों को निकालना है, बाकी से उसको क्या करना है पेपर टफ बना के, आपको क्या लगता है बहुत टफ बना देगा ये, ऐसा कुछ नहीं होता, पेपर नॉर्मल आएगा। बट ध्यान से समझना, अगर नॉर्मल आता है तो ओवर एक्साइटेड होगी, ये मत सोचना कि पेपर हल्का है 75 मेरे आ रहे हैं मैं 95 करके आता हूं क्योंकि पेपर हल्का है ज़्यादा कट ऑफ जाएगी, ऐसा मत करना, ठीक है। आप श्योर वाले मार्क्स देखना कि एग्जैक्ट कितने आ रहे हैं, उसके बाद अपने फिजिकल के मार्क्स देखना, ठीक है। तो जो बच्चे नाइन कहीं ना कहीं अगर फिजिकल और रिटर्न मिला के 165, 170 इसके समथिंग पहुंच गए तो एक बहुत बेहतर स्कोर है। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ पोस्ट बहुत ज़्यादा हैं। आप कहीं ना कहीं, अब देखो ये तो कहने की बात है बच्चों, पेपर जब तक आएगा नहीं हाथ में, जब तक देखेगा नहीं, तब तक मैं भी नहीं कह सकता कि एग्जैक्ट आप इतने ही अटेम्प्ट करके आओ इतने, वो तो पेपर देखने के बाद पता चलता है कि पेपर किस लेवल का था और कितनी इसकी कट ऑफ जा सकती है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये मान के चले, अगर हम एक मतलब जो चला आता है, जो लोगों के मतलब कॉन्सेप्ट होते हैं, जो उनके तर्क होते हैं, उस आधार पर देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये मान के चलना कि अगर आप 165 से 170 मार्क्स लेके आते हैं तो आप लगभग सेव हैं, यानी 99% चांसेस हैं कि आप एक सौ से 170 के अंदर जनरल के अगर छात्र हैं तो आप अंदर आएँगे ही आएँगे। क्यों? क्योंकि अगर आप 170 या 100 मतलब पैंसठ नंबर लाते हो तो आप दोनों पेपर को मिला के, यानी फिजिकल और आप रिटर्न मिला के पिचासी पिचासी परसेंट मार्क्स करके आए हो, और पिचासी प्रतिशत अंक लाना बहुत बड़ी बात है। किसी भी एग्जाम में, चाहे वो कोई भी हो, उसमें 85 परसेंट अंक लाना बहुत ज़्यादा होता है। और मैं आपको बता दूँ, इसका कट ऑफ जितना मेरा अनुमान है, जो पेपर होगा जिस तरीके से होगा, कहीं ना कहीं दोनों पेपर को मिला के 75 प्रतिशत से अधिक अंक लाने वाले, यानी 200 का 75 प्रतिशत जब आप निकालोगे तो कहीं ना कहीं उन लोगों का इसमें चयन होना चाहिए। 75 परसेंट से प्लस। अब 75 परसेंट निकाल लो 200 का कितना हुआ, लगभग 150। अब एग्जैक्ट 150 करके आओ ये भी मैं नहीं कहूंगा। क्यों? क्योंकि 150, क्योंकि फिजिकल के मार्क्स बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए ना बच्चों ने। अगर फिजिकल भी ऐसा होता जहां बच्चे 70 75 78 में ला रहे होते तो आपका सिलेक्शन वहां पे हो जाता। अंतिम चीज सुनना मैं क्या कहता हूं, देखो चीज देखना मैं क्या कहता हूं, ठीक है। मैंने ये बहुत तार्किक रूप से आपको एक जवाब दूंगा, आप यहां पर सब समझ जाओगे कि आपको कितने करने हैं और क्या आपका स्कोर रह सकता है। इस चीज को ध्यान से सुनना, ठीक है। देखिए मैंने अभी एक शब्द कहा कि कोई भी एग्जाम हो, कैसा भी एग्जाम हो, पिछहत्तर प्रतिशत मार्क्स लाना अपने आप में एक सेफ स्कोर होता है, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ एक नॉर्मल सा तर्क है, मुझे नहीं पता कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं। यानी पिछहत्तर प्रतिशत अंक सेफ जोन में होता है, ठीक है। ये क्या होता है, सेफ होता है, मतलब अपने आप में एक सेफ स्कोर ये माना जाता है। अब देखिए दोनों को मिला के पिछहत्तर परसेंट पुलिस के लिए कितना होता है, 150। बट इसमें एक कमी आ गई, इसमें एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आ रही है क्योंकि जो पिछहत्तर प्रतिशत मैं अंक कह रहा हूं, अगर फिजिकल के मार्क्स जोड़ो तो पिछहत्तर होने चाहिए थे, रिटर्न के जोड़ो तो पिछहत्तर होने चाहिए, टोटल मिला के कितने 150। ये सेफ स्कोर बहुत बढ़िया। लेकिन दिक्कत क्या आ गई, इसको बच्चों ने पहुंचा दिया प्लस पंद्रह नंबर जो एवरेज है, यानी ये पहुंच गया आपका 90 मार्क्स औसत, ठीक है। यानी अगर ये प्लस पंद्रह कर दिया तो आपको भी मजबूरन इसमें प्लस पंद्रह करना होगा, यानी 165 के अराउंड आपका कहीं ना कहीं फिजिकल और रिटर्न का स्कोर अगर रहता है। बाकी तो बच्चों सब पेपर पे डिपेंड करता है, मैं सिर्फ जो चला आ रहा है, जो तर्क हो सकते हैं, जैसा जैसा हो सकता है, जो मैं सोच रहा हूं अगर वैसा ही पेपर आया तो कहीं ना कहीं 165 के समथिंग आपका सेफ स्कोर रह सकता है। तो ध्यान से समझना, किसी केस में अगर आप इसके अराउंड पहुंच गए तो जबरदस्ती गेस करके अपने आंसर गोले लगा के बाहर होने की कोशिश मत करना, ठीक है। क्योंकि यहां तक अगर आप पहुंच रहे हैं, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बड़ा टास्क है कि आप इस स्कोर को अचीव कर पाए हैं। और इससे अगर आपने लगा कि यार मैं जबरदस्ती इसको पेपर को छेड़ के इसको नीचे की ओर करूं माइनस मार्क्स लाके, ये आपके लिए मुश्किल क्रिएट कर सकता है। इसके पीछे का तर्क मैंने बता दिया। पिछहत्तर प्रतिशत अंक सेफ माना जाता है, अच्छा स्कोर किया जाता है, लेकिन इसमें गड़बड़ ये हो रही कि फिजिकल ने जो है पंद्रह नंबर का एवरेज जो है ऊपर नीचे किया है, 90 अगर हम फिजिकल में एवरेज माने सेलेक्टेड स्टूडेंट का, तो वो कहीं पिछहत्तर और प्लस 90 कितना हो गया, 90 हो गया, तो उसमें अगर पिछहत्तर नंबर वो रिटर्न के करते हैं तो 165। लेकिन पिछहत्तर रिटर्न में आएंगे ये भी गारंटी नहीं है। पेपर जैसा बनेगा औसतन माइनस पाँच कर लो, माइनस सात कर लो, यानी जो भी बच्चे 160 से 170 के अराउंड होंगे वो अधिकांश बच्चे अंतिम रूप से इसमें चयनित होंगे। बाकी इसकी क्या कट ऑफ जा सकती है, 18 तारीख की इवनिंग की जो वीडियो आएगी वो आपको सारा कुछ समझा देगी कि आप कहाँ से कहाँ, क्योंकि बाकी जो तर्क बनेगा वो पेपर के बाद बनेगा। ठीक है, आप सभी छात्रों को, सभी आने वाले भविष्य के पुलिस के सिपाहियों को ढेर सारी शुभकामनाएं। बिल्कुल भी निराश मत होना, बिल्कुल भी नाराज मत होना, अपने मस्तिष्क को, अपने ब्रेन को एक्टिव रखना, खुश होके पेपर में पेपर देने जाना। और मेरी जो एक शिक्षक के नाते एक जो जिम्मेदारी है आप लोगों को आशीर्वाद देने की, आप लोगों को समझाने की, आप लोगों को गाइड करने की, वो हमेशा आपके लिए अवेलेबल रहेगी। ज़िंदगी यहाँ से शुरुआत कर रहे हैं आप, कभी भी ध्यान रखना यहाँ कोई लाइफ एंड नहीं होती है। अप, आपने अपना बेस्ट देना था, आपको अपना बेस्ट करना था, वो आपने सब किया हुआ है। अब अंतिम समय है कि आपको अपने लिए जो आपने पिछले एक डेढ़ साल से चीज़ें की हैं उसको आप अच्छे से सॉल्व करके आइए। ढेर सारी शुभकामनाएं, फिर मिलते हैं अगले सेशन पर। अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.